Hello everyone, this is Pradeep Verma, the commerce guru. स्वागत है एक बार फिर आप सभी का आपके अपने YouTube channel commerce study zone में। आज एक बार फिर प्रस्तुत हूँ आप सभी के बीच एक बहुत ही खास वीडियो के साथ, जो कि सीबीएसई के द्वारा दिया गया एक लेटेस्ट अपडेट है रिलेटेड टू OMR. आज ही के डेट में सीबीएसई ने एक लेटर जारी किया है जिसको कि आज के इस वीडियो में हम डिस्कस करने वाले हैं, जिसमें सीबीएसई ने कुछ इम्पॉर्टेंट रेस्पॉन्सेज जो आप मार्क करते हैं, circle करते हैं, उससे रिलेटेड कुछ 18 इंपॉर्टेंट एस्पेक्ट्स को डिस्कस किए हैं, जो आप सभी को पता होना बहुत ही ज़रूरी है, क्योंकि उन चीज़ों के अनअवेयरनेस के वजह से ऐसा ना हो कि आप Unfair mean की कैटेगरी में कैटेगराइज्ड हो जाएं या फिर आपके किए गए क्वेश्चन को भी Unattempted question की कैटेगरी में कहीं ना शामिल कर लिया जाए। तो आइए डिस्कस करते हैं आज के इस लेटेस्ट अपडेट के बारे में डिटेल में। तो आइए स्टार्ट करते हैं अपना वीडियो इस PDF के साथ। तो जैसा आप अपने स्क्रीन पर देख पा रहे हैं, सीबीएसई ने सेवनटीन्थ ऑफ नवंबर के डेट में, यानी आज ही के डेट में ये PDF जारी किया है और जिसमें सीबीएसई ने बताया है स्टूडेंट्स को कि OMR को रिस्पॉन्ड करते समय किन बातों का हमें खास ध्यान रखना चाहिए। तो वन बाय वन मैं उन सभी चीज़ों को आपसे डिटेल में एक्सप्लेन करूंगा, तो वीडियो को अंत तक ज़रूर देखिए। और हाँ, इस PDF का आपको लिंक मैं आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे दूंगा, आप वहां से इसको डिटेल में डाउनलोड करके भी पढ़ सकते हैं। देखिए, जैसा आप देख रहे हैं PDF में सब्जेक्ट लिखा है important information for students and evaluators regarding. तो इवैल्यूएटर्स की बात तो हम यहाँ नहीं करेंगे, लेकिन हाँ, स्टूडेंट्स के लिए जो ज़्यादा ज़रूरी चीज़ है इस समय, स्टूडेंट्स के लिए जो खास ज़रूरी इन्फॉर्मेशन है वो सीबीएसई ने रिलीज़ किए हैं। तो देखिए, सारी बातों को तो नहीं, लेकिन जो ज़रूरी चीज़ें हैं मैंने उसको अंडरलाइन कर रखा है और उसी पर हम बात करने वाले हैं। तो देखिए, हम बात करेंगे, जैसे यहाँ लिखा है examples of marking responses in the OMR sheets are given below. आपको OMR sheets पे अपना जो रिस्पॉन्स मार्क करना है उसको मार्क कैसे करें उसके बारे में सीबीएसई ने ये गाइडलाइंस जारी किए हैं। ठीक है, तो आइए देखें। तो जैसा आप देख पा रहे हैं यहाँ पे एक टेबुलर फॉर्म में कुछ कैटेगरीज और कुछ रिस्पॉन्सेज के एग्जाम्पल सीबीएसई ने दिए हैं। जैसे कि फर्स्ट नंबर एग्जाम्पल आप देखिए, जैसा आप सभी जानते हैं, मैंने अपने पिछली वीडियो में बताया भी था कि OMR में एक पैटर्न चेंज किया है सीबीएसई ने, उसमें एक कॉलम क्वेश्चन नंबर का है, एक रिस्पॉन्सेज का, जैसा हमेशा होता है ABCD, फिर एक स्टार के अंडर में बॉक्सेस बने मिलेंगे जिसमें आपको रिस्पॉन्सेज को लिखने हैं, करेक्ट रिस्पॉन्स को, then hash जिसका मतलब है उन चीज़ों को यहाँ मार्क करना है या उन क्वेश्चंस के लिए इसको circle करना है जिसको आप अटेम्प्ट नहीं करना चाहते हैं। और उसके बाद आप जिस तरह से उसको सॉल्व करते हैं उसका क्या मतलब निकलता है सीबीएसई को, वो कैसे इवैल्यूएटर उसको कंसिडर करें, इसके बारे में गाइडलाइंस हैं। तो ये चीज़ आप जानोगे तो आपके लिए बेटर होगा। तो ये रहा देखिए पहला एक एग्जाम्पल, लाइक आपके चार ऑप्शन में से आपने ऑप्शन ए को चुना है एज योर करेक्ट आंसर और आपने उसको circle darken कर दिया है, एंड then स्टार के अंडर उस बॉक्स में आपने ए लिख भी दिया, यानी आपने ए को circle भी किया, ए को लिखा भी है। तो ऐसे केस में इवैल्यूएटर इसको किस तरह से डील करेगा, तो वो इसको करेक्ट मेथड मानेगा और आपका सही तरीके से इवैल्यूएशन भी किया जाएगा। तो यही एकदम सही तरीका है भी। नाउ सेकंड एक आपको एग्जांपल दिखा रहे हैं कि आपने ए पे circle किया है, ठीक है, यानी आपने रिस्पॉन्स ए चुना, देन बाद में लेटर ऑन आपको कुछ रियलाइज होता है कि ए सही रिस्पॉन्स शायद नहीं है, तो आपको यहाँ कट मार्क्स लगाने की कोई ज़रूरत नहीं है। आप सीधे क्या करेंगे, इस बॉक्स में ए नहीं लिखेंगे, बल्कि जो आपको लेटर ऑन सही लगा वो लिखेंगे। जैसे आपको लगता है कि आपने ए यहाँ भले circle कर दिया लेकिन सही आंसर आपका है बी, तो आपने यहाँ बी लिख दिया। ऐसे केस में इवैल्यूएटर क्या कंसिडर करे, और इस चीज़ को लेकर आपको फुल्ली कॉन्फिडेंट रहना है, क्योंकि सीबीएसई उसके बारे में कंप्लीट डिटेल्स और ट्रेनिंग, अ, इवैल्यूएटर्स एग्जाम सेंटर्स में दे रही है। तो लिखा है सीबीएसई ने इसके बारे में कि answers will be considered as B. देखिए आपने बॉक्स में बी लिखा है, भले आपने circle ए को किया, तो सही आंसर क्या माना जाएगा, आपका बॉक्स का रिस्पॉन्स यानी बी। तो इसलिए आपको ये एस्पेक्ट्स बहुत अच्छे से समझना है, ये सबसे इंपॉर्टेंट पार्ट है या एस्पेक्ट्स है हमारे सभी Instructions में से। नाउ थर्ड इंस्ट्रक्शन की तरफ आते हैं। इसमें आप फिर देख सकते हैं आपने आंसर लाइक ए को circle किया एंड अगेन स्टार के अंदर आपने बी लिखा, मतलब circle किसी और को किया और रेस्पॉन्स में कुछ और लिखा। एज वेल एज आपने ये जो हैश के कैटेगरी में circle करने होते हैं उसको भी कर दिया। नाउ अब क्या कंसिडर किया जाएगा, तो इसको कहा जाएगा आपने अटेम्प्ट नहीं किया और आपका ये आंसर इवैल्यूएट नहीं किया जाएगा। ये बहुत ही इंपॉर्टेंट इंस्ट्रक्शन है कि अगर किसी क्वेश्चन में हैश के अंडर आपने सर्कलिंग यहाँ कर दिया है तो दैट मीन्स कि आप इंडिकेट करते हो कि ये क्वेश्चन आपने अटेम्प्ट नहीं किए, और आपको करना भी है उनको इंडिकेट जिन क्वेश्चंस को आपने नहीं सॉल्व किया है। तो इस तरह से आपको यहाँ अटेम्प्ट ना करने का इंडिकेशन आपने दिया, एज वेल एज यहाँ पर आपने रिस्पॉन्स भी फीड किया और circle भी किया, आपने सारे चीज़ों को भर दिया, तो फाइनली वो माना जाएगा कि आपने इसको अटेम्प्ट नहीं किया और वो चेक नहीं किया जाएगा। नेक्स्ट है आपका कि आपने एक ऑप्शन चुना, circle कंप्लीटली किया, बाद में कुछ आपके मन में डाउट्स बनते हैं तो आपने किसी अदर रिस्पॉन्सेस में कट लगा रखा है जैसा आपको दिखाया गया है, और बॉक्स में आपने सी लिखा हुआ है। तो ऐसे केस में क्या ये आपका क्वेश्चन चेक होगा, और अगर होगा तो किस बेसिस पर चेक होगा? तो लिखा है आंसर विल बी कंसिडर्ड, यानी चेक होगा, और क्या माना जाएगा सी। यानी देख सकते हो आपने यहाँ चाहे कितना भी सही या गलत कर दिया, इसको इग्नोर करते हुए बॉक्स में जो लिखा है वही आपके लिए परफेक्ट और करेक्ट आंसर माना जाएगा, और अगर सही हुआ तो मार्क्स पूरे मिलेंगे।
नेक्स्ट आपका एग्जाम्पल आप देख सकते हैं, आपने ए को कट लगाया, बी में टिक लगाया, circle नहीं किया, टिक लगाया, देन सी और डी में भी कट लगाया और यहाँ बॉक्स में आपने डी लिखा। मतलब आप यहाँ बी को सही बताना चाहते हो, circle भी नहीं किया, लेकिन आपने डी को बाद में एक फाइनल रिस्पॉन्स के तौर पर लिख दिया है। तो अब क्या माना जाएगा, तो answer will be considered as D. तो एक बार फिर देख सकते हो आप लोग, बॉक्स में जो लिखा है आपने वही सही माना गया है, है ना। <clears throat> नेक्स्ट पे आते हैं। अब आपने देखिए पार्शियली circle किया है, circle के अंदर एक डॉट छोटा सा बना दिया है और फिर किसी और में अदर टिक किया है और दो खाली छोड़ा हुआ है और आपने यहाँ ए लिखा है। तो इस केस में अगेन इवैल्यूएटर इसको चेक करेंगे और क्या कंसिडर करेंगे, आपने आंसर ए लिखा है बॉक्स में तो ए को सही माना जाएगा। सेवेंथ में दिखा रहे हैं कि आपने कुछ अलग-अलग टाइप के सिंबल्स यूज़ किए हैं, किसी में कंप्लीट circle किया है और जिसको कंप्लीट circle किया है वही आपने बॉक्स में भी लिखा है। तो इस केस में आपका आंसर क्या माना जाएगा, सी माना जाएगा। तो देख सकते हैं अभी तक जिस चीज़ को आप बॉक्स में लिख रहे हैं वही आपका करेक्ट आंसर माना जाएगा, ये हिंट हमको दिखाई दे रहा है। नेक्स्ट पे आते हैं, लाइक ये देखिए आप फिर से, फिर एक circle है आपके सामने, फिर एक circle है, अधूरा circle, फिर टिक भी लगाया है उसमें आपने और यहाँ बी लिखा है। तो क्योंकि आपने बॉक्स में बी लिखा है तो आपका आंसर क्या माना जाएगा, बी माना जाएगा। नेक्स्ट में देखिए आपने एक में कट भी लगा दिया, एक में टिक भी लगा दिया और आपने बॉक्स में बी लिख दिया, तो फिर क्या माना जाएगा, आपका आंसर बी माना जाएगा क्योंकि आपने बॉक्स में बी को लिखा है। तो इससे ये साबित होता है कि जो आप रेस्पॉन्ड बी में बी बॉक्स में करेंगे that will be considered as your final answer, despite कि कितने आपने कटिंग्स या कुछ भी किए हो। नेक्स्ट में आप देख सकते हैं कि यहाँ पर आपने टिक करके ऐसे किया और कुछ में आप आपने इरेज करने की कोशिश की है या कुछ आपका इंक फैल गया, कुछ भी ऐसा हुआ है प्रॉब्लम, तो ऐसे केस में आपने सी लिख दिया है तो जिसका मतलब सी ही आपके लिए आंसर कंसिडर किया जाएगा। नेक्स्ट एग्जांपल में देखिए आपने यहाँ पर ऑप्शन डी को हाईलाइट किया लेकिन कंप्लीट circle ना करके एक नया डिजाइन बनाया है, बट बॉक्स में करेक्टली डी लिखा, तो ये डी ही आपका सही आंसर माना जाएगा। एक और एग्जाम्पल देखिए, एक को कंप्लीट circle किया, एक में circle करके बाद में कट का निशान लगा दिया है और आपने यहाँ पर बॉक्स में ए लिखा, तो इट मीन्स कि ए ही आपका करेक्ट आंसर माना जाएगा। तो यहाँ तक से आप बार-बार एक चीज़ को कंसिडर कर पा रहे होंगे या समझ पा रहे होंगे कि सीबीएसई बताना क्या चाहती है कि जो आप बॉक्स में लिखोगे it will be considered your final answer. Thirteen में देखिए क्या दिखाया गया, आपने पार्शियली circle किया है और सी लिखा है तो सी को ही माना जाएगा करेक्ट आंसर। ऐसे ही 14, 15, 16, 17 और 18 तक आप देखते जाइए तो 16 तक आप जो बॉक्स में लिख रहे हैं डी, सी या बी, आपका यही आंसर फाइनली कंसिडर किया जाएगा। लेकिन आते हैं जरा सेवनटीन्थ नंबर एक एग्जाम्पल की तरफ। देखिए इसमें क्या है, आपने चारों बॉक्सेस को खाली छोड़ा, ठीक, यानी कोई भी रेस्पॉन्ड नहीं किया है यहाँ पर, और साथ ही साथ सबसे बड़ी बात आपने इस बॉक्स को भी खाली छोड़ दिया है, यहाँ भी कुछ नहीं लिखा और इवन यहाँ भी आपने कुछ मार्क नहीं किया। तो पहली बात तो आपने कहीं कुछ मार्क नहीं किया तो आपको तो इसमें मार्क्स नहीं मिलेंगे, लेकिन ये एक Unfair mean की कैटेगरी है। ऐसे केस में आपको Unfair mean यानी कि आपका एक गलत एक्शन माना जाएगा कि जो एग्जाम के नियम के खिलाफ है, क्योंकि नियम के मुताबिक अगर आपको ये क्वेश्चन नहीं करना है तो सबसे पहली बात आती है कि आपको इस हैश के अंदर इसको सर्कलिंग करना ही होगा, ठीक है, और आपने वो भी नहीं किया। और अगर आप इसको अटेम्प्ट कर रहे हैं तो आपको बॉक्स में एज वेल एज circle कुछ ना कुछ तो करना चाहिए, तो आपने कुछ भी नहीं किया तो ये Unfair mean की कैटेगरी में आएगा। और यही मैंने अपने थंबनेल में लिखा था कि अच्छे से जानिए अनअटेम्प्टेड किसको कहते हैं और Unfair mean किसको कहते हैं। तो लिखा है hence assistant superintendent must inform and check in the exam room. तो ऐसी चीज़ों को बच्चे को इन्फॉर्म किया जाए और उसके खिलाफ एक्शन भी लिया जा सकता है इन केस वो अगर अवॉइड नहीं किया जा सकता तो। एंड लास्ट देखिए आप क्या देख रहे हैं, फिर से चारों बॉक्सेस खाली हैं, इवन ये बॉक्स खाली है, लेकिन आपने यहाँ पर circle किया हुआ है हैश में। तो लिख रहे हैं question will be considered as non not attempted, क्योंकि आपने हैश वाले कैटेगरी के अंदर इसको circle किया तो आपने इंडिकेट कर दिया है कि आप एटीन्थ क्वेश्चन को अटेम्प्ट नहीं करने वाले हैं। <coughs> तो ये आपको समझना भी है और यूज़ करना आना भी चाहिए। जिस क्वेश्चन को अटेम्प्ट नहीं करना है उस क्वेश्चन के हैश वाले लाइन में उसको आप circle करेंगे। ना कुछ और बातों को ध्यान दीजिए जो यहाँ पर मैंने आपके लिए अंडरलाइन किए हुए हैं। तो लिखा है however it may be noted that ये जितने भी तरीके हैं, ये कट लगाना, ये टिक लगाना या फिर ऐसा करना, ये सभी रेस्पॉन्स जो हैं करेक्ट तरीके नहीं हैं रेस्पॉन्सेज देने के OMR में, वैसा आप सभी जानते हैं। और एक जो कंप्लीट तरीका और करेक्ट तरीका होता है वो यही है, circle को प्रॉपरली darken करना। तो इस बात का खासा ध्यान रखा जाए। Then it is further inform that, ये बहुत ही एक इंपॉर्टेंट इंस्ट्रक्शन है और ये circle को लेकर के नहीं है, ये आपके नंबर ऑफ क्वेश्चन को अटेम्प्ट करने से लेकर के। हाउएवर मैंने पिछले वीडियो में इसकी थोड़ी बहुत हिंट या जानकारी आपको दी थी और इसके बारे में सीबीएसई के Instructions भी क्लियरली देखिए आपके लिखे हुए हैं कि मान लीजिए किसी पेपर में आपको 45 क्वेश्चन अटेम्प्ट करने, जैसे अकाउंटेंसी में ही आपको 45 क्वेश्चन अटेम्प्ट करने होते हैं, लेकिन आपको मिल रहे हैं कितने क्वेश्चन, 50, यानी 5 एक्स्ट्रा क्वेश्चन आपको दिए गए हैं, आपको कोई भी 45 करने हैं। लेकिन किसी बच्चे ने क्या किया, पूरे 50 को रेस्पॉन्ड कर दिया, हर क्वेश्चन को अटेम्प्ट कर लिया। तो ऐसे केस में क्या बच्चा सोचता है, बच्चा सोचता है कि जो 5 एक्स्ट्रा किए हैं उसका हमें ये फ़ायदा मिलेगा कि जो सही वाले होंगे वही चेक होंगे, गलत वाले चेक नहीं होंगे। तो ऐसा कुछ नहीं है, क्लियरली लिखा हुआ है कि, अ, it means that question not attempted, uh, only for first 45 question will be evaluated. साफ साफ लिखा है कि अगर आपने ऐसा किया कि 45 क्वेश्चन को आपने अटेम्प्ट करने की जगह पूरे 50 अटेम्प्ट किए और जो हैश के अंडर आपको circle करना था आपने वो भी नहीं किया, तो ऐसे केस में माना जाएगा कि जो सीक्वेंस वाइज पहले 45 क्वेश्चन है वही इवैल्यूएट होंगे, चाहे आपने गलत सही किया हो, कुछ भी किया हो। और ये भी क्लियर लिखा है इन नो मैनर, किसी भी तरीके में best of 45 are not to be evaluated, मतलब 45 में से जो बेस्ट यानी जो करेक्ट वाले हों वो चेक किए जाए, ऐसा बिल्कुल नहीं होगा। वही चेक होगा जो सीक्वेंस वाइज पहले 45 क्वेश्चंस होंगे।
तो ये है वो इंपॉर्टेंट Instructions जो आप सभी को फॉलो करने के लिए सीबीएसई ने गाइड करने के लिए ये लेटर जारी किया है आज के डेट में, और इन्हीं को एक्सप्लेन करने के लिए मैंने आप सभी के बीच इस वीडियो को आज प्रस्तुत किया। होप सो ये सारी जानकारी आप सभी के लिए काफ़ी इंपॉर्टेंट हो और आपके लिए हेल्पफुल होंगी एग्जाम में। तो मिलते हैं अपने नेक्स्ट वीडियो में अगले कंटेंट के साथ। तब तक के लिए take care and bye bye.